नवशकार मैं हूँ सुक्रती रोय चैठर जी और बोल्सकाई में आप सभी का स्वागत है पानी पीना शरीर के लिए कितना जरूरी है ये तो सभी जानते हैं मगर क्या आप वजन घटाने के लिए पानी पीने का सही फॉर्मुला जानते हैं? जी हाँ, अगर सही तरीके से पानी पीया जाये तो वजन घटाने में काफी मदद मिलती है यही नहीं, पानी पीने का सही नुस्था बार बार लगने वाली भूख को भी कंट्रोल करने में मदद करता है एक शोद में यह पाया गया कि ठंडा पानी पीने से कैलरी बर्ण करने में 25% तक मदद मिलती है साथी हर 10 मिनिट बाद एक कप पानी पीना चाहिए इसे शरीर में एनरजी बढ़ती है जिसे वजन घटाने में भी मदद मिलती है इसे उर्जा वे यानि की रेस्टिंग एनरजी एकस्पेंडीचर फॉर्मूला भी कहा गया है दरसल पानी पीने से शरीर के सभी तंतर सही तरीके से काम करने लगते हैं जिसे फैट बर्ण होने लगता है ऐसे में अगर आप भी बेली फैट या वजन घटाने की सोच रहे हैं तो हर दस मिनट बाद एक कप पानी जरूर पीए साथ ही ध्यान रखे कि पानी एक खूट में पीने की बजाए सिप सिप करके पीए भूक और प्यास लगना दोनों अलग अलग चीज़े हैं ऐसे में सिर्फ प्यास नहीं बल्कि भूक लगने पर भी एक कप पानी पीना चाहिए इससे भूक कंट्रोल होती है और खाना खाने वक्त भी आप ओवर इटिंग नहीं करते शोध की माने तो भोजन से पहले एक कप पानी पीने से 12 हफ़ते में 12 किलो वजन कम किया जा सकता है इससे वजन घटाने में 44 प्रतीशत तक मदद मिलती है अगर आपको बार-बार भूक लगती है तो क्रेविंग को शांत करने के लिए भी आप पानी पी सकते है पानी से भूक मर जाती है और क्रेविंग शांत हो जाती है अगर नियमत ऐसा किया जाए तो फूड क्रेविंग की परिशानी भी दूर हो जाएगी वहीं शोध के मताबिक ब्रेकफास्स से आदे घंटे पहले भी दो कप पानी जरूर पिये खूब सारा पानी पीने से आप कम खाएंगे जो मोटापा काबू करेगा साथी इससे 13 प्रतिशत कैलरी बर्ण होगा जसे वजन कम करने में मदद मिलेगी उमीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को लाइक और शेयर करें साथी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें